तमिलनाडु में कानून व्यवस्था पूर्ण तरीके से ध्वस्त हो चुकी है और इसके लिए जिम्मेदार डीएमके की सरकार, कांग्रेस की सरकार है। स्टालिन साहब तो खुद मुख्यमंत्री ही नहीं, गृह मंत्री भी है और उनके होते हुए जिस प्रकार से अपराध बढ़ते जा रहे हैं, दलितों की सुरक्षा को लेकर बड़ा खतरा है। अगर एक व्यक्ति को सात बजे छह सात लोग आकर धारदार हथियार से मार देते हैं और उस पर कोई जवाबदेही नहीं। इससे पहले पैंसठ दलितों की हत्या हो गई थी कलकुरुची में। अब मायावती जी ने सीबीआई प्रोब की मांग भी की है। अगर छिपाने वाली कोई बात नहीं है तो सीबीआई की प्रोब क्यों नहीं करवाते? सीबीआई को सौंप देना चाहिए मामला। परंतु इससे समझ में आता है कि किस प्रकार से पहले तो दलितों की सुरक्षा को लेकर गंभीर नहीं है डीएमके कांग्रेस की सरकार और उसके बाद वो न्याय भी नहीं चाहती। राहुल गांधी जी, आपने न्याय न्याय, दलित, नॉर्थ साउथ, ये सारी चीजें बहुत बोली। आपने एक ट्वीट डाला, उसमें आपने सरकार को कंडेम भी नहीं किया। आप हाथरस तो पहुंच जाते हैं, क्या आप तमिलनाडु पहुंचेंगे आर्मस्ट्रांग के परिवार के पास? क्या आप स्टालिन से कहेंगे कि सीबीआई जांच होनी चाहिए? क्या आप दबाव डालेंगे कि लोगों की जवाबदेही तय हो? क्या आप कलकुरुची के उन परिवारों से मिलेंगे? नहीं मिलेंगे, क्योंकि एलओपी का मतलब है लीडर ऑफ ऑपोजिशन नहीं, राहुल गांधी के लिए लीडर ऑफ अपॉर्चुनिज्म बन चुका है, लीडर ऑफ हिपोक्रेसी बन चुका है। राहुल गांधी लीडर ऑफ दोहरे मापदंड है।